नमस्कार दोस्तों, मैं pratik, आपको मेरे इस YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने एक न्यू YouTube channel create किया है और उसमें काफ़ी सारे वीडियो अपलोड करने के बाद भी आपके चैनल पे कोई भी सब्सक्राइबर बिल्कुल गेन नहीं हो रहा है, सो इसके लिए मैं आपको काफ़ी सारे जेन्युइन वेज बताऊंगा जिससे कि आप बहुत सारे फॉलोअर्स आपके चैनल में गेन कर पाओगे। सो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सारे पॉइंट्स बताने वाला हूँ, तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को जल्द से शुरू करते हैं। YouTube पर Subscribers बढ़ाने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि YouTube platform कोई भी एक ऐसा ऑनलाइन ऐप नहीं है जहां पर आप वीडियोस को कैसे भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करने से आपके वीडियोस एंड आपके चैनल पर व्यूज एंड लाइक्स के जस्ट नंबर बढ़ जाएंगे। इसमें जितने भी ऑडियंस है वो सारे आपके एंड मेरे जैसे रियल यूजर्स है जो कि YouTube videos को देखते हैं, अगर अच्छा लगता है तो लाइक करते हैं, अगर अच्छा नहीं लगता है तो वीडियो को स्किप कर देते हैं। सो, अगर आप एक यूट्यूबर है और YouTube पर आपकी कोई भी पॉपुलैरिटी नहीं है तो आपके पास सिर्फ 15 सेकंड्स है आपके वीडियोस के थ्रू ऑडियंस को इंप्रेस करने के लिए एंड आपकी जो बातें हैं वो ऑडियंस तक पहुंचाने के लिए। दोस्तों, इसका मतलब ये नहीं कि आपको सिर्फ 15 सेकंड्स तक ही वीडियो बनाना है। आपके वीडियो का लेंथ चाहे कुछ भी हो, शॉर्ट हो लॉन्ग हो, लेकिन अगर आप स्टार्टिंग से 15 सेकंड्स तक आपके वीडियो को सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड ऑडियंस को खींच के रख सकते हैं तो बहुत चांस है कि बंदा आपके वीडियो को बिल्कुल पूरा वॉच कर लेगा एंड आपके वीडियो का जो कंटेंट है उसे वो पता चल जाएगा। सो, आपके वीडियो में स्टार्टिंग से फर्स्ट 15 सेकंड्स तक सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आप तीन चीज़ें कर सकते हैं। नंबर वन, स्टार्टिंग में कोई भी एनिमेटेड इंट्रो लगाकर टाइम वेस्ट बिल्कुल मत कीजिए। दूसरा मतलब कि नंबर टू, आपके वीडियो का जो टॉपिक है उसको पहले ही स्टार्ट कर दीजिए, बाकी आप इंट्रोडक्शन वगैरह वन मिनट के बाद बोलिए, नो प्रॉब्लम। तीसरा पॉइंट दोस्तों मतलब कि नंबर थ्री, आप इंट्रोडक्शन के लिए वीडियो के स्टार्टिंग में मेरी तरह ऐसे नाम शो कर सकते हैं जो कि देखने में काफ़ी प्रोफेशनल लगता है then animated intro video. So काफ़ी सारे यूट्यूबर्स अपने वीडियो के स्टार्टिंग में ऐसे ही अपना नाम शो करते हैं जो कि आप भी ट्राई कर सकते हैं आपकी वीडियो में। सो फर्स्ट 15 सेकेंड्स में इन तीन चीज़ों को करना कभी भी मत भूलना क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी वीडियो के न्यू व्यूअर्स को इंप्रेस करने के लिए। सो, दोस्तों, इससे आपके चैनल में वॉच टाइम तो मिलेगा, साथ ही साथ दोस्तों अगर वो बंदा आपके वीडियो से सेटिस्फाई होता है तो अल्टीमेटली वो आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा उस टाइप के और भी वीडियोस आपसे देखने के लिए। सो, अब दोस्तों एक मुश्किल सा क्वेश्चन आ जाता है कि how to actually satisfy new viewers, मतलब आपको पता कैसे लगेगा कि आपके ऑडियंस को एक्चुअली क्या देखना है। इसका जवाब दोस्तों बड़ा ही सिंपल है, your video must be full of information, क्योंकि एक YouTube वीडियो के लिए यही चीज़ सबसे ज़्यादा मैटर करता है कि आपका वीडियो इन्फॉर्मेशन से बिल्कुल भरपूर होना चाहिए। इसको अगर मैं और डिटेल में बताऊं तो आपके वीडियोस के थ्रू जितना ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप आपके ऑडियंस तक पहुंचा पाएंगे, ऑब्वियसली टॉपिक से रिलेटेड, तो उतना ज़्यादा ऑडियंस आपके वीडियोस को देखना पसंद करेंगे। सो एक न्यू यूट्यूबर के वीडियो में क्वालिटी, लाइटिंग, इन सब चीज़ों से भी बढ़कर इन्फॉर्मेशन सबसे ज़्यादा मैटर करता है कि भाई आप आपके वीडियोस के थ्रू ऑडियंस तक कितना ज़्यादा नॉलेज प्रोवाइड कर सकते हो कितने कम समय में। अगर आपका कॉमेडी या फिर रोस्टिंग चैनल है तब तो आपको कॉमेडी शो करना ही होगा जिसे देखकर लोग लिटरली हंसे। लेकिन अगर आपका एक टेक चैनल है या फिर कोई भी इंसिडेंट एनालिसिस चैनल है तब तो आपके हर एक वीडियो में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन शो करना ही पड़ेगा। यही दोस्तों मूल मंत्र है। इसके लिए आप दो चीज़ें कर सकते हैं। एक तो आपके वीडियो का जो टॉपिक है उस रिलेटेड सबसे पहले गूगल पर सर्च कीजिए एंड जितना हो सके इन्फॉर्मेशन आप कलेक्ट करके आपके डायरी में नोट कर लीजिए। दूसरी चीज़, वीडियो में इंट्रोडक्शन एंड इन्फॉर्मेशन के अलावा और कोई भी ऑफ टॉपिक चीज़ें मत बोलिए या फिर कोई भी चीज़ को ऐसे घुमा फिरा कर बोलकर आपके वीडियो को लंबा खींचने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि जहाँ पर ऑडियंस को पता चल जाता है कि आप उनका टाइम वेस्ट कर रहे हैं। सो ये कभी भी नहीं करना है। सो कोई बात नहीं, आपका वीडियो दो मिनट या फिर तीन मिनट का बन रहा है तो आपके वीडियो में इन्फॉर्मेशन बराबर होना चाहिए। सो इस तरह से वीडियो ज़रूर बनाना अगर ऑडियंस को एक रियल वैल्यू प्रोवाइड करना चाहते हो तो। सिर्फ इस वजह से ही वो बंदा जो भी आपके कंटेंट को देखेगा वो आपके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेगा। अब दोस्तों चैनल में Subscribers बढ़ाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कंसिस्टेंसी, कि आप कितना फ्रीक्वेंटली आपके चैनल पे वीडियोस अपलोड करते हो। तो जब भी कोई न्यू व्यूअर आपकी वीडियो को पूरा वॉच करने के बाद जब आपके चैनल को सब्सक्राइब करने की बारी आती है, जब वो सोच रहा है कि आपके चैनल को सब्सक्राइब करेगा, तो वो सबसे पहले आपके चैनल पेज पर विजिट करता है। इसके बाद दोस्तों चेक करता है कि आपके चैनल पे कितने फ्रीक्वेंटली वीडियोस आपने अपलोड किए हैं। तो यहाँ पर अगर वो बंदा देखता है कि आपने लास्ट मंथ पे सिर्फ एक या दो वीडियो अपलोड किया है, तो वो आपके चैनल को सब्सक्राइब कभी भी नहीं करेगा, क्योंकि उसे पता लग गया कि वो एक महीने में आपसे कितने सारे वीडियोस देख पाएंगे, जो कि बहुत ही कम है। तो इसलिए वो आपके चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेगा। यहाँ पर अगर आपका फ्रीक्वेंसी अच्छा होता, कंसिस्टेंसी मेंटेन करके आप वीडियोस को अपलोड करते, तो वो हो सकता है कि आपके चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर लेता। जैसा कि आपको पहले ही बताया कि ऑडियंस को सब कुछ पता चल जाता है। सो सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपके चैनल पर आपका कंसिस्टेंसी मेंटेन कीजिए एंड ट्राई कीजिए आप वीकली एक या दो वीडियो अपलोड कर पाओ। अगर YouTube पर आप डेली वीडियो अपलोड कर सकते हो तो ऑडियंस के सामने आपका कमिटमेंट रखने के लिए आप आपके YouTube channel कवर आर्ट में आप आपका टाइमिंग लिख सकते हैं कि आप दिन में किस टाइम पे आपका वीडियो अपलोड करते हैं। तो ऑडियंस जब भी आपके चैनल पर फर्स्ट विजिट करेंगे तो उनको पता लग जाएगा कि आप किस टाइम पे आपका वीडियो अपलोड करते हैं एंड किस टाइम में उनको वीडियो देखने को मिलेगा। सो अगर आप YouTube पर डेली वीडियो अपलोड करते हैं तो आपके चैनल आर्ट में कुछ इस तरीके का टेक्स्ट लिख सकते हैं जिससे कि ऑडियंस को बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी कंसिस्टेंसी के बारे में पता चल जाएगा। सो दोस्तों इन्हीं टिप्स को फॉलो करके आप आपके टारगेट ऑडियंस के लिए interesting and informative videos consistency maintain करके पोस्ट करते रहिए, तभी दोस्तों आपके जितने भी ऑडियंस है वो आपके चैनल को genuinely सब्सक्राइब कर लेंगे। सो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये पूरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए जो भी न्यू यूट्यूबर्स है। सो इस तरह के और भी इंफॉर्मेटिव एंड यूट्यूब स्ट्रेटेजी से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले बटन को जरूर प्रेस कीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं ऐसे ही वीडियोस लाता हूँ अपने चैनल पर। आप मुझे INSTAGRAM पर भी फॉलो कर सकते हैं, ये रहा मेरा आईडी, या फिर नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन पर है, आप वहां पर जाके मुझे INSTAGRAM पर फॉलो कर सकते हैं। सो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।